Hello everyone, welcome to Mathematics Madness. आज हम पढ़ने वाले हैं chapter 13, एक्सरसाइज नंबर 13.2। अब इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करने से पहले हमें कुछ solids की volume के बारे में पता होना चाहिए। तो पहले क्विकली रिवाइज कर लेते हैं कि सभी solids की volume क्या होती है। तो देखो, volume ऑफ क्यूबॉइड होती है length into breadth into height, और volume ऑफ कोन होती है ए क्यूब, और ए क्या होता है? ए होती है side, side of cube. Volume of cylinder, cylinder की volume कितनी होती है? Pi r square h. And volume of sphere, sphere की volume क्या होती है? Four by three pi r cube, और आर क्या है यहाँ पे? रेडियस। और लास्ट है volume ऑफ हेमिस्फेयर, हेमिस्फेयर की volume कितनी होती है? Two by three pi r cube. अब देखो, इसमें कुछ volumes को लर्न करने का क्या तरीका है। देखो, अगर आपको पता है volume ऑफ सिलेंडर वो होती है पाई आर स्क्वायर एच, तो volume ऑफ कोन क्या होती है? One third of volume of cylinder. तो आप इस तरीके से volume ऑफ कोन को लर्न कर सकते हो। और volume ऑफ हेमिस्फेयर क्या होती है? ये होती है volume ऑफ स्फेयर का हाफ, यानी कि जब हम स्फेयर को मिडल से कट कर देते हैं तो क्या बनता है? हेमिस्फेयर। इसीलिए जो volume होती है हेमिस्फेयर की वो भी हाफ होती है volume ऑफ स्फेयर के। और देखो यहां पर volume ऑफ क्यूबॉइड होती है length into breadth into height, और volume of cone a cube, क्योंकि कोन की सारी साइड्स इक्वल होती हैं तो वहां पे लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों की वैल्यू सेम होती है, इसीलिए हम कहते हैं ए क्यूब। तो ये तरीके हैं volume लर्न करने के। अब हम पढ़ते हैं 13.2 एक्सरसाइज। अब हमारा टॉपिक है volume of combination of solids. मतलब अभी तक हमने क्या पढ़ा कि एक फिक्स सॉलिड की volume क्या होती है, जैसे क्यूबॉइड है या फिर स्फेयर है तो उसकी volume तो हमें पता है, लेकिन अगर कोई कॉम्बिनेशन आ जाए तो हम उसकी volume कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। तो देखो, इसके लिए एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे कि ये एक फिगर है, आइसक्रीम तो अब हम सबने खाई है। आइसक्रीम की शेप कैसी होती है? थोड़ी बहुत ऐसी ही होती है। तो इसमें ये जो नीचे वाला पार्ट होता है इसे हम कहते हैं कोन, और ये इसके ऊपर आइसक्रीम की क्रीम होती है। डन। अब इस सॉलिड को देख के आप बता सकते हो कि ये कौन सा सॉलिड है। ना तो ये कोन है और ना ही ये हेमिस्फेयर है, तो ये क्या है? तो देखो, अभी तो ये कोई भी एक फिक्स्ड सॉलिड नहीं है, लेकिन अगर हम इस सॉलिड को यहां से कट कर दें तो ये कैसा दिखेगा? तो देखो, ये बनेगा एक कोन प्लस एक हेमिस्फेयर। डन। ये क्या है? ये तो है हमारा कोन और ये है आइसक्रीम की क्रीम। अब हमने ये दोनों सॉलिड आइडेंटिफाई कर लिए, तो अब हमें इसकी वॉल्यूम का फॉर्मूला पता है कि इसकी वॉल्यूम होती है one by three pi r square h और हेमिस्फेयर की वॉल्यूम होती है two by three pi r cube. तो अब इन दोनों सॉलिड की हेल्प से हम कैलकुलेट कर सकते हैं इस सॉलिड की वॉल्यूम। देखा, तो हमने कैसे एक सॉलिड को ऐसे डिवाइड करा ताकि हम उसे ऐसे solids में डिवाइड कर सकें जिनकी वॉल्यूम हमें नोन है। डन। तो देखो, अब ये केस तो ऐसा था जिस केस में हमने दो सॉलिड की वॉल्यूम को ऐड करा, ये एडिशन का केस था। अब जरूरी नहीं है कि हर टाइम एडिशन हो, कभी-कभी सब्ट्रैक्शन भी हो सकती है। वो कैसे? तो देखो, यहां पे जो क्रीम थी वो कोन के सरफेस से अबव थी और वॉल्यूम को मैक्सिमाइज कर रही थी, इसीलिए हमने दोनों की वॉल्यूम को ऐड करा। अब दोनों की वॉल्यूम सब्ट्रैक्ट कब होगी? तो देखो, अब एक फिगर है, जैसे कि ये आपने अक्सर देखा होगा जब हम पेट्रोल फिल करवाते हैं तो ऐसी शेप का कुछ हमें नजर आता है। डन। अब मैं कहता हूं इसके अंदर एक ऐसे कैविटी है और जो पेट्रोल है वो सिर्फ इस ही पोर्शन के अंदर आ सकता है, इस वाले पोर्शन के अंदर। डन। तो अब हमसे कोई पूछे कि इस सॉलिड की नेट वॉल्यूम क्या होगी, तो देखो इस सॉलिड के अंदर भी दो पार्ट हैं। अगर हम कहें कि इस सॉलिड की वॉल्यूम क्या होगी, वॉल्यूम ऑफ कोन यानी कि one by three pi r square h, तो ये जवाब गलत होगा। क्यों? क्योंकि वॉल्यूम ऑफ कोन में ये वाला पोर्शन भी इंक्लूड हो जाएगा, जबकि इस सॉलिड के अंदर यहां पे पेट्रोल फिलअप नहीं हो सकता। तो अब हम कैसे बताएं इसकी वॉल्यूम क्या है? तो देखो, ऊपर तो ये कोन है और इसके अंदर ये है एक हेमिस्फेयर। तो जब हम इसमें से हेमिस्फेयर की वॉल्यूम को माइनस कर देंगे तो इस सॉलिड की वॉल्यूम निकल के आएगी। तो इससे हमने क्या समझा? इससे हमने समझा कि वॉल्यूम ऐड भी हो सकती हैं और सब्ट्रैक्ट भी हो सकती हैं। हमें क्वेश्चन में देखना पड़ेगा कि रिजल्ट कैसा है, कि हमें वॉल्यूम ऐड करनी है या वॉल्यूम सब्ट्रैक्ट करनी है, जिससे कि हम फाइनल सॉलिड की वॉल्यूम कैलकुलेट कर सकें। तो इस केस में ये जो हेमिस्फेयर है ये ओवरऑल सॉलिड की वॉल्यूम को कम कर रहा था, तो इसीलिए हमने यहां पर हेमिस्फेयर की वॉल्यूम को माइनस करा। और इस वाले केस में ये जो क्रीम है ये इस आइसक्रीम की volume को इंक्रीज कर रही थी, इसीलिए हमने इसको ऐड करा। तो ये चीज हमें क्वेश्चन के साथ और ज्यादा अच्छे से समझ आएगी, इसीलिए आप कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ताकि हमें ये कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाए। Now question number one. Question number one आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, आप या तो इसे लिख सकते हो या फिर इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर वन है, Shanta runs an industry in a shed which is in the shape of cuboid surmounted by a half cylinder. If the base of shed is of dimension 7 into 15 and the height of cuboidal portion is 8 meter, find the volume of air that the shed can hold. Further, suppose the machinery in the shed occupy a total space of 300 meter cube and there are 20 workers, each of whom occupy about 0.08 meter cube space on an average. Then how much air is in the shed? तो अब देखो क्वेश्चन नंबर वन में हमें कुछ ऐसी फिगर गिवन है। देन अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, हमें कैलकुलेट करना है कि इस शेड के अंदर जितनी भी एयर है उसकी volume कितनी है। लेकिन हमें कहा गया है कि इस शेड में मशीन्स भी हैं और मशीन की भी कुछ volume है और कुछ वर्कर भी हैं और उन वर्कर की भी कुछ volume है। तो देखो हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखो अब इस फिगर में दो सॉलिड हैं, वो क्या क्या, पहला सॉलिड तो है ये क्यूबॉइड, डन, इतना तो समझ में आता है फिगर देख के। और दूसरा सॉलिड है ये हाफ सिलेंडर जो ऊपर की तरफ है, डन। तो अब हमें ये पता चल गया कि ये सॉलिड किसका कॉम्बिनेशन है, ये है एक क्यूबॉइड और हाफ सिलेंडर का। तो अब हम इसकी volume कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखो यहां से हम देख सकते हैं volume ऑफ सॉलिड किसके बराबर है, ये इक्वल है volume of cuboid plus volume of cylinder. और ये सिलेंडर कंप्लीट सिलेंडर नहीं है, ये सिर्फ सिलेंडर का हाफ है, यानी कि हमें volume भी कैसी लेनी पड़ेगी, हाफ। डन। तो देखो Volume of cuboid, अभी मैंने आपको फॉर्मूला बताया, इसका फॉर्मूला होता है length into breadth into height plus half into volume of cylinder. अभी हमने इसका फॉर्मूला देखा, वो होता है pi r square h. Done. अब देखो length into breadth into height, तो ये हो जाएगा 15 into seven into eight plus one by two. Pi की वैल्यू यूज करनी है हमें, क्वेश्चन में गिवन है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। अब रेडियस कितनी होगी, तो देखो ये है सिलेंड्रिकल पोर्शन, यहां से यहां तक क्या होगी रेडियस, ये टोटल है सेवन, तो रेडियस कितनी हो जाएगी सेवन अपॉन टू। डन। तो रेडियस है seven upon two into seven upon two into height. अभी सिलेंड्रिकल पोर्शन की हाइट कितनी है, तो देखो ये वाले जो पोर्शन है ये है इस सिलेंड्रिकल पोर्शन की हाइट जो है फिफ्टीन मीटर। डन। तो देखो टू से इलेवन पे कैंसिल होगा ये और ये सेवन इंटू सेवन हो जाएगा। तो यहां से जब हम इस डेटा को कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट आएगा one one two eight point seven five metre cube. ये वॉल्यूम आई टोटल शेड की। लेकिन अब हमें कुछ कंडीशन भी गिवन है कि पहला तो शेड के अंदर मशीनरी भी है और मशीनरी की भी अपनी वॉल्यूम है, और दूसरी शेड के अंदर वर्कर्स हैं और उन वर्कर की भी वॉल्यूम है। तो हम कैलकुलेट करेंगे अब टोटल वॉल्यूम कितनी है। तो देखो वॉल्यूम ऑफ मशीनरी हमें गिवन है 300 मीटर क्यूब। डन। और हमें एक वर्कर की वॉल्यूम गिवन है और टोटल वर्कर कितने हैं 20। तो देखो वॉल्यूम ऑफ ईच वर्कर ये गिवन है 0.08 मीटर क्यूब। डन। अब टोटल वर्कर कितने हैं, टोटल वर्कर हैं 20। डन। तो टोटल वर्कर की वॉल्यूम कितनी हो गई, तो देखो इसे हम समझ सकते हैं कि अगर एक टॉफी दस रुपए की आती है तो दो टॉफी कितने की आएंगी, ट्वेंटी रुपीज की। ऐसे ही एक वर्कर की वॉल्यूम इतनी है तो ट्वेंटी वर्कर की वॉल्यूम कितनी होगी, तो टोटल वॉल्यूम ऑफ वर्कर्स तो वो होगी 0.8 इंटू ट्वेंटी। डन। तो ये आएगी 1.6 मीटर क्यूब। यहां तक तो सब एकदम आसान है। अब हमें करना है फाइनल स्टेप इस क्वेश्चन के लिए। हमें कैलकुलेट करनी थी एयर की वॉल्यूम। तो देखो, जो वॉल्यूम मशीन और वर्कर्स ऑक्यूपाई कर लेंगे वहां पर तो एयर आ नहीं सकती, तो वॉल्यूम ऑफ एयर कैसे निकलेगी? हम टोटल वॉल्यूम में से वर्कर की और मशीनरी की वॉल्यूम को माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगी? वॉल्यूम ऑफ एयर आ जाएगी। तो volume of air equal to volume of solid यानी कि total volume minus volume of machinery minus volume of worker. तो फाइनल रिजल्ट आएगा 827.15 मीटर क्यूब। तो ये आई फाइनल वॉल्यूम एयर की जो इस शेड के अंदर प्रेजेंट है। और इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर वन भी फिनिश हो गया। अब क्वेश्चन नंबर टू आपको स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा होगा, वो है a juice seller was serving his customers using glass shown in figure. The inner diameter of cylindrical glass was 5 centimeter, but the bottom of the glass had a hemispherical raised portion which reduced the capacity of the glass. If the height of glass was 10 centimeter, find the apparent capacity of the glass and its actual capacity. तो देखो, इस क्वेश्चन में जितने भी इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं वो मैंने मार्क कर दिए हैं ताकि आप उन्हें पढ़ के क्वेश्चन को समझ सको कि हमें करना क्या है। तो क्वेश्चन में गिवन है हमें कि ये एक जूस का ग्लास है जिसमें ये जो हेमिस्फेरिकल पोर्शन है ये इस ग्लास की कैपेसिटी को रिड्यूस कर रहा है। इसका क्या मतलब है कि जब हम इसके अंदर जूस डालेंगे तो जूस जो होगा वो सिर्फ इस पोर्शन में आ सकता है, इस वाले पोर्शन में। डन, वो इस पोर्शन में नहीं आ पाएगा। तो टोटल वॉल्यूम बढ़ी या घटी? टोटल वॉल्यूम रिड्यूस हो गई। क्यों? क्योंकि पहले अगर ये हेमिस्फेयर नहीं होता तो जूस यहां पे भी आ जाता, पूरे सिलेंडर के अंदर आता। लेकिन अब इस हेमिस्फेयर के आने की वजह से जो जूस है वो सिर्फ इस पोर्शन में आ पाएगा। तो हम एक्चुअल कैपेसिटी कैसे मेजर कर सकते हैं? तो देखो, जो एक्चुअल कैपेसिटी है एक्चुअल कैपेसिटी इक्वल है volume of cylinder. Done, कि पूरे volume of cylinder minus volume of hemisphere. Done. तो देखो volume of cylinder अभी हमने पढ़ा कितनी होती है, pi r square h minus volume of hemisphere भी हमने पढ़ा वो होती है two by three pi r cube. Done. तो देखो क्वेश्चन में हमें गिवन है, हमें यूज करनी है पाई की वैल्यू 3.14 इंटू रेडियस। तो देखो रेडियस गिवन है 5 सेंटीमीटर, तो 5 इंटू 5 और हाइट गिवन है 10 centimetre, 10 into two by three into pi 3.14 into radius. Hemisphere की रेडियस भी कितनी होगी, 5 होगी, क्योंकि दोनों का बेस सेम है, तो 5 का क्यूब। तो जब हम इस वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो हमारा फाइनल रिजल्ट आएगा 196.25 माइनस 32.71, तो फाइनल volume आएगी 163.54 सेंटीमीटर क्यूब। तो ये आई एक्चुअल कैपेसिटी ऑफ ग्लास। अगर ये हेमिस्फेरिकल पोर्शन ना होता तो volume कितनी होती ग्लास की, 196.25 मीटर क्यूब, इतनी volume होती। लेकिन इस हेमिस्फेरिकल पोर्शन की वजह से volume 32.71 रिड्यूस हो गई और फाइनल volume आई 163.54। तो देखो ये था एग्जाम्पल कि कब हमें volume माइनस करनी है, और इससे पहले वाला क्वेश्चन था कि कब हमें volume ऐड करनी है। डन। अब एक और क्वेश्चन करते हैं, question number 3। Now question number 3, a solid toy is in the form of hemisphere surmounted by a right circular cone. The height of the cone is 2 centimeter and diameter of base is 4 centimeter. Determine the volume of toy if right circular cylinder circumscribes the toy. Find the difference of volume of cylinder and the toy. तो देखो क्वेश्चन नंबर 2 में हमें कुछ ऐसी फिगर गिवन है। इसमें क्या है कि एक तो ये हेमिस्फेरिकल पोर्शन है टॉय का और इसके ऊपर क्या है, एक कोन है। डन। तो ये पोर्शन किसका हो गया, ये पोर्शन हो गया पूरा टॉय का। डन। इस पोर्शन में आ गया टॉय।
डन। और ये पूरा टॉय किसके अंदर है? ये एक पूरे सिलेंडर के अंदर है, तो ये है सिलेंडर का पोर्शन। डन। तो देखो, अगर हमें कैलकुलेट करनी है volume ऑफ टॉय, तो टॉय किस किस चीज से बना है? टॉय बना है दो चीजों से। किस किस से? पहला, पहला तो पोर्शन है ये कोन का, डन, और नीचे है हेमिस्फेयर। जब हम कोन की volume को और इस हेमिस्फेयर की volume को ऐड कर देंगे तो क्या मिल जाएगी हमें? टॉय की volume. डन। तो सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं हम टॉय की volume. तो volume of toy equal to volume of cone plus volume of hemisphere. Done. तो volume ऑफ, तो volume ऑफ कोन का क्या फॉर्मूला होता है? One by three pi r square h plus volume of hemisphere होता है two by three pi r cube. Done. तो देखो one by three into pi की वैल्यू होती है three point one four into radius क्या होगी? तो देखो क्वेश्चन में हमें गिवन है कि जो डायामीटर है वो है फोर सेंटीमीटर और जो रेडियस होती है वो हाफ होती है डायामीटर का, तो रेडी-, रेडियस कितनी होगी? टू सेंटीमीटर। तो देखो two into two into height कितनी है? हाइट अब हमें कोन की पुट करनी है यहाँ पे, ना कि टोटल हाइट। तो हाइट ऑफ कोन हमें क्वेश्चन में गिवन है टू सेंटीमीटर। डन। तो कोन की हाइट कितनी है? Two plus two by three pi की value three point one four into radius, radius of hemisphere. तो देखो हेमिस्फेयर और कोन दोनों की रेडियस तो सेम है, तो ये रेडियस होगी यहां पे भी टू। डन। अब हम इसे कैलकुलेट कर लेंगे तो क्या मिलेगी हमें? Volume ऑफ टॉय। तो volume ऑफ टॉय आएगी twenty five point one two centimetre cube. Done. अब इसके बाद हमें कैलकुलेट करने के लिए कहा गया है difference in volume of cylinder and volume of toy, कि मतलब इस पूरे सिलेंडर की volume में से माइनस करो इस टॉय की volume को और बताओ कितना रिजल्ट आएगा। तो इसके लिए हमें क्या कैलकुलेट करना होगा? तो देखो ये हम कैसे करेंगे, तो डिफरेंस कितना होगा? Volume of cylinder minus volume of toy. Done. तो देखो volume ऑफ सिलेंडर कितनी होती है, volume ऑफ सिलेंडर होती है पाई आर स्क्वायर एच, और volume ऑफ टॉय हमने अभी कैलकुलेट कर रही है वो है 25.12 सेंटीमीटर क्यूब। डन। तो देखो पाई की वैल्यू यूज करनी है हमें 3.14 और radius of cylinder, radius of cylinder भी कितनी होगी 2 सेंटीमीटर, तो 2 इंटू 2 इंटू हाइट ऑफ सिलेंडर। अब देखो ये सोचने वाला क्वेश्चन है कि हमें तो क्वेश्चन में गिवन है सिर्फ हाइट ऑफ कोन, कि जो ये कोन है इसकी हाइट 2 सेंटीमीटर है। तो देखो अब ये अगर हेमिस्फेयर है और ये वाला पोर्शन रेडियस है, डन, तो यहां पे भी ये पोर्शन क्या होगा, रेडियस होगा, डन। तो देखो अगर ये रेडियस है तो ये पोर्शन भी कितना होगा, ये भी रेडियस के बराबर होगा, यानी कि 2 सेंटीमीटर, डन। तो ओवरऑल हाइट कितनी आएगी यहां से सिलेंडर की, 2 centimetre plus 2 centimetre, that is 4 centimetre. तो हाइट ऑफ सिलेंडर होगी 4 सेंटीमीटर माइनस 25.12। तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो आंसर आएगा 50.24 माइनस 25.12, तो फाइनल आंसर आया 25.12 सेंटीमीटर क्यूब। यानी कि जो टॉय की volume थी वो भी कितनी थी, 25.12 सेंटीमीटर क्यूब, और जो डिफरेंस है volume of cylinder minus volume of toy का, ये जो डिफरेंस है ये भी कितना है, 25.12 सेंटीमीटर क्यूब। तो इसी के साथ हमारा क्वेश्चन नंबर 3 खत्म होता है। इस क्वेश्चन में सीखने वाली बात क्या थी, इस क्वेश्चन में हमने सीखा कि हम कैसे कैलकुलेट करेंगे यहाँ पे हाइट ऑफ सिलेंडर को। क्यों? क्योंकि हमें कोन की हाइट तो गिवन थी 2 सेंटीमीटर, लेकिन हमें रिमेनिंग पोर्शन की हाइट चाहिए थी, तो जो हाइट ऑफ हेमिस्फेयर होती है वो उसकी रेडियस के बराबर ही होती है। तो हमने यहाँ पे देखा इसकी जो रेडियस है वो कितनी है, 2, तो ओवरऑल हाइट ऑफ सिलेंडर कितनी हो गई, 4, और हमने फिर उसे क्वेश्चन में पुट कर दिया। तो इसी के साथ आज की वीडियो को फिनिश करते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। Thank you.
One, two, three, four.